नमस्कार, मैं हूँ रश्मि किरण और आप देख रहे हैं India Time 24 News. केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का उत्तर प्रदेश के रायबरेली का दौरा अब चर्चा बन गया है। जिस चुनावी रैली को अमित शाह संबोधित करने पहुँचे थे, उसमें एक पत्रकार के साथ BJP कार्यकर्ताओं पर मारपीट का आरोप लगा है। मॉलिटिक्स वेब पोर्टल से जुड़े पत्रकार राघव त्रिवेदी का आरोप है कि वो BJP की सभा में महिलाओं से सवाल पूछ रहे थे, तब कथित तौर पर पार्टी के कार्यकर्ताओं की तरफ से उनकी बेरहमी से पिटाई की गई। आरोप है कि चुनावी सभा के दौरान महिलाओं ने पत्रकार को बताया कि उन्हें पैसे देकर रैली में लाया गया है। जब पत्रकार ने ये बात रिकॉर्ड कर ली तो इस बात से नाराज होकर BJP कार्यकर्ताओं ने उसके साथ मारपीट कर दी। और अब इस मामले का जो वीडियो है वो सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा है, वायरल हो रहा है और इस मामले पर कांग्रेस और समाजवादी पार्टी ने भी सवाल उठाया। जानकारी के अनुसार इस मामले में कैमरामैन की तरफ से छह अज्ञात लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया गया है। कांग्रेस ने सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हुए लिखा कि यूपी के रायबरेली में अमित शाह की रैली थी। यहां महिलाओं ने एक पत्रकार को बताया कि उन्हें पैसे देकर रैली में लाया गया है। पत्रकार ने ये बत-, बात रिकॉर्ड कर ली। इसके बाद BJP के गुंडों ने पत्रकार को पकड़ लिया और उससे वीडियो डिलीट करने को कहा। जब पत्रकार ने मना किया तो BJP के गुंडों ने उसे अगवा कर लिया, फिर मंच के पीछे एक कमरे में ले जाकर बुरी तरह से पीटा। पत्रकार से रुपए भी छीने गए। BJP के गुंडों ने हाल में ही अमेठी के कांग्रेस कार्यालय के बाहर खड़ी गाड़ियों में तोड़फोड़ की थी और कांग्रेस कार्यकर्ताओं पर हमला किया था। ये घटनाएं बता रही हैं कि BJP के लोग सामने दिख रही हार से बौखला चुके हैं। अब अन्याय का अंत होने को है। वहीं सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने मामले पर कहा कि हिंसा हार की निशानी होती है। भाजपा की रायबरेली की एक रैली में पैसे देकर लाए गए लोगों के बारे में जब delhi के एक पत्रकार ने सच सबके सामने लाने की कोशिश की तो भाजपाइयों ने उसके ऊपर हमला कर दिया। यही है उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था का सच। जब देश के गृह मंत्री की रैली में यह हाल है, जिनके अधीन पुलिस होती है, तो फिर बाकी देश का कितना बुरा हाल होगा, कहने की जरूरत नहीं है। भाजपा हिंसक माहौल बनाकर चुनाव जीतने का प्रयास कर रही है, कभी नहीं चाहती भाजपा। इसके साथ ही कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने भी इस मामले पर BJP पर निशाना साधते हुए कहा है कि रायबरेली में गृह मंत्री अमित शाह की सभा में भाजपा के लोगों द्वारा मॉलिटिक्स india के पत्रकार राघव त्रिवेदी को बेरहमी से पीटा गया है। गृह मंत्री जी भाषण देते रहे और पुलिस मूक दर्शक बनी देखती रही। पत्रकार को सिर्फ इसलिए पीटा गया क्योंकि उन्हें कुछ महिलाओं से बात की थी जो कह रही थी कि सभा में आने के लिए उन्हें पैसे दिए गए थे। पूरे देश के मीडिया का मुंह बंद कर देने वाली भाजपा को ये बर्दाश्त नहीं है कि उनके खिलाफ कहीं कोई आवाज उठा दे। संविधान खत्म करने का अभियान चला रही भाजपा इस देश से लोकतंत्र को खत्म करने की, जनता की आवाज को छीनने की कोशिश कर रही है।
वहीं बिहार के नेता पप्पू यादव ने कहा कि रायबरेली में गृह मंत्री अमित शाह की रैली में निर्भीक पत्रकार राघव द्विवेदी पर BJP वालों ने हमला कर बुरी तरह से घायल कर दिया है। अस्पताल में उनका उपचार हो रहा है। मैं उनसे मिलने जा रहा हूं। भाजपा में हार की बौखलाहट जबरदस्त है। भयभीत भाजपा पत्रकारों की पिटाई कर खींच उतर रही है। पत्रकारिता करने पर प्रहार, चाटुकारिता करने पर प्यार। भाजपा का ये न्याय व्यवहार 4 जून को चली जाएगी ये सरकार। पत्रकार राघव त्रिवेदी से रायबरेली जिला में अस्पताल में मिला, शीघ्र स्वस्थ हो। अभी लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद वापस लौटेंगे दूसरी खबर पर।
भगत चंद्रा हॉस्पिटल विश्व की सभी आधुनिक और बुनियादी सुविधाओं से परिपूर्ण एक world class multi speciality hospital. Mahavir enclave Palam Dabri road पर स्थित साउथ वेस्ट दिल्ली का एकमात्र मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, जहां 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध हैं वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स और helping staff. Doctor CM Bhagat द्वारा स्थापित भगत चंद्रा हॉस्पिटल आपकी सेहत का ख्याल रखना ही इसकी प्राथमिकता है, वो भी अफोर्डेबल रेट्स में।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। देश भर में इन दिनों लोकसभा चुनाव की सरगर्मी बरकरार है। राजनीतिक दलों की ओर से दावों और प्रतिवादों का दौर भी लगातार जारी है। वहीं चुनाव के बीच कांग्रेस और BJP के बीच जुबानी जंग भी जारी है। दरअसल आपको बता दें कि कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने लोकसभा चुनाव पर सार्वजनिक बहस के लिए दो पूर्व न्यायाधीशों और एक प्रतिष्ठित नागरिक के निमंत्रण को स्वागत किया है और कहा है कि उन्हें या पार्टी प्रमुख मल्लिकार्जुन खड़गे को ऐसी चर्चा में भाग लेने में खुशी होगी। इसके साथ ही कांग्रेस नेता ने ये भी उम्मीद जताई है कि प्रधानमंत्री मोदी इसमें भाग लें और इस बयान के बाद से ही BJP कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर हमलावर नजर आ रही है। बता दें कि केंद्रीय मंत्री और अमेठी से BJP लोकसभा उम्मीदवार स्मृति ईरानी का कहना है कि राहुल गांधी के अंदर अपने तथाकथित महल में एक सामान्य BJP कार्यकर्ता के खिलाफ चुनाव लड़ने की हिम्मत नहीं है। शेखी बघारने से बचें। दूसरी बात, जो पीएम मोदी को बराबर बैठकर बहस करना चाहता है, मैं उससे पूछना चाहती हूँ कि क्या वो इंडी गठबंधन का प्रधानमंत्री उम्मीदवार है।
दो चीजें, जिस व्यक्ति में इतनी हिम्मत नहीं कि वो भारतीय जनता पार्टी के एक सामान्य कार्यकर्ता से अपने सो कॉल्ड गढ़ में चुनाव लड़ सके, वो डींगे ना ही हाके तो बेहतर। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी के साथ समतल एक समकक्ष बात करने वाले व्यक्ति से मैं पूछना चाहती हूँ, क्या वो इंडी गठबंधन के प्रधानमंत्री के उम्मीदवार हैं?
वहीं BJP नेता तेजस्वी सूर्या ने राहुल गांधी की चुनौती को लेकर सोशल मीडिया पर पोस्ट किया और लिखा कि कौन है राहुल गांधी जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से उनसे बहस करे। राहुल कांग्रेस की तरफ से पीएम उम्मीदवार भी नहीं है, इंडिया ब्लॉक की बात तो छोड़ ही दे, पहले वे अपने आप में पीएम उम्मीदवार घोषित करें, कहें कि वो अपनी पार्टी की हार की जिम्मेदारी लेंगे और पीएम को बहस के लिए बुलाएंगे। अब क्या है पूरा मामला वो हम आपको बता दें। बता दें कि वायनाड और रायबरेली सीट से चुनाव लड़ रहे राहुल गांधी और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश मदन बी लोकुर, उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश एपी शाह और वरिष्ठ पत्रकार एन राम के एक पब्लिक डिबेट के लिए निमंत्रण दिया था, जिसे राहुल गांधी ने स्वीकार स्वीकार कर लिया था। राहुल गांधी ने कहा कि इस तरह की बहस से स्वस्थ लोकतंत्र के प्रमुख दलों का एक मंच में अपना विजन देश के समक्ष रखना एक सकारात्मक पहल होगी। उन्होंने ये भी कहा कि या तो वो स्वयं या कांग्रेस प्रमुख मल्लिकार्जुन खड़गे इसमें भाग, भाग लेने में प्रसन्न होंगे। राहुल गांधी के इस चुनौती के बाद BJP उन पर जमकर हमला कर रही है। BJP IT cell प्रमुख ने सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हुए लिखा कि प्रासंगिकता के लिए बेचैन अरविंद केजरीवाल को अंतरिम जमानत के बाद राहुल गांधी अब अपने वजन से ऊपर उठ गए हैं। बहस अच्छी है, लेकिन मौजूदा प्रधानमंत्री में राहुल गांधी से बहस क्यों करनी चाहिए? वो ना तो कांग्रेस अध्यक्ष हैं और ना ही इंडी गठबंधन का प्रधानमंत्री चेहरा। कांग्रेस को राहुल गांधी को दोबारा लॉन्च करने के लिए ब्रांड मोदी का इस्तेमाल बंद करना चाहिए। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए India Time 24 News.
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।